हेलो अप्रिकांट साय से हॉन्बिल टीवी ला नागमीज एक्स्प्रेस नौथीस्टन स्टेट मनिपूर दे क्रिस्टिन पॉप्लेशन अलोप तो तंगोर से होईली भी इतु साल स्टेट ते एतनिक वाइलेंस दिखी पा कारने मनिपूर दे बिजनेस खान 70% डाउन असे इतु साल करेंट वाइलेंस कारने स्टेट ते था क्या दुकान और गिफ्ट कार्ट सेंटर ओरनेर्स खान कुई से की इतु साल बिजनेस तो क्रिस्मस शॉपिंग भी शिक कुर्याना है अलाक साल खान निशना तंगोर बैप्टिस चर्च पास्तर कुई से इतु साल फीस्ट और ओवर दर टॉप सेलिबरेशन खान न कुरिवो कोई गिना और डोनेशन पुईसा खान दो एत्निक क्लाशेस हो मोई विक्टम्स खान था क्या के जावो कोई गिना जनाई से इंफाल आसुप से दंगोर दूता चर्चेस, MBC सेंटर चर्च इंफाल और तांखुल बैप्टिस चर्च इंफाल दे लोग क्रिस्मस सेलिबरेशन्स मनाया से बच्छी लागे चोठी सी तारालाय पाँचाओ दे लाई बारी लाई मुक्ती दादा ये सक्षार माचन में बारी लाई इन पारे सक्र्च अच ऑडू ओ ज्या लो जंकतें लोग मेरी च्मस्क्रीश्मस Hello, my name is Kriyampam Kamradai, I am the pastor of the Tonkul Baptist Church in Pharaid. The message of Christmas is timeless. Christmas. This year, it is very timely. Jesus Christ was born into this world to heal brokenness, to unite people who are divided. And so in Manipur this year, his message is very timely. we wish our listeners and our hearers the message of Christmas which is peace, joy, love and reconciliation Jesus Christ is a Prince of Peace who brings reconciliation to everyone and so may this Christmas bring to you and to your family and loved ones joy, love and peace Amen What is the normal schedule of a Christmas for these tankul practitioners? Normally we celebrate Christmas for 3 days starting 24th evening and then it will continue up till the evening of 27th but this year because of the current situation in Manipur we have decided to show our solidarity with those who are suffering and we have decided to do away with the celebration and so we will be only doing the worship part and not feasting and celebrating and the money that we have collected will be given to the needy ones and we will be praying for those who are broken who are sad and who have been displaced Thank you sir on that note Merry Christmas to you Merry Christmas to you I'm Halle I'm Jemasi, my name is Nisha Ranpalli and my name is Nisha Ranpalli my name is Mr. Pramishnam I'm Jemasi, my name is Nisha Ranpalli ये सब सांती हो जाये और परमीशर का आजिस हम सब को हो जाये और ये Christmas में ये एक वीस है कि ये सब सांती होकर फिर हम सब लोग परमीशर का तरफ में हम सब लोग आगे बर जाये ये हम लोग का women, Garqa Battle of the Church का women society का तरफ से अप सब लोग को फिर वे Merry Christmas इंटरस्टेट बॉर्डर टॉक्स विद मीज़राम में घालायान अरो नाचल प्रदेश एसायम बॉर्डर प्रोटेक्शन अरो डेवलाप्मेंट मिनस्ता अतुल बॉरा ब्रा कुई से कि सेम अरो मीज़राम लाप बॉर्डर इशूस तो पुईला ब्रा पेंडिंग असे अरो हिमान तो विश्वा सर्मा सीम हो पेचिदे ताइब रा बॉर्डर इशूस तो रिजॉल्फ कुरूबले इनिशेटेव लोई से नौथी स्टीट्स लोदे मूचल अंडेस्टैंडिंग त्यावी अलोप तो डिस्प्यूट साथे औरो मोई खान इतो वोपोर काम कुरिया से कोई ना जनाई से दिखिया साम मेज़ूराम का जो बॉर्डर इशूस है इसे लोंग पेंडिंग प्रॉब्लेम तो आप जानते हैं क्योंकि जब हिमान तो विश्व श्रमा जी सिफ मिनिस्टर बनेई सिएम खूर इनिशेटिव लिया था नौटिस्ट का जितना स्टेट है इस स्टेट का साथ जो बॉर्डर इसूस है यह बॉर्डर इसूस डिसकस्शन करके मुशल अंडरस्टेइडिंग में यह रिजल्फ करना है तो इसलिए आप जानते हैं कि और नसल का साथ हमें डिसकस किया और नसल का साथ मेघालाइक का साथ तो सम इशूस सम डिस्प्यूटेड आप मिन पॉइंट्स अभी भी है उसके लिए भी हम अभी काम कर रहें दोनों मिलके कि दोनों मिलके संखेंस की दोनों उडिस्पूम क्या था फंक कर दिया हो फिर क्याम कर है तो यह एशू सब्सक्र से ऐख ब्रक सत्रा दिस इमेघालाइक का सबी हमरे रिशकस में होऊ था शुनाओ को लिए रुका हुआ है तो पीर नया गवर्मेंट आया, नया गवर्मेंट आया, नया गवर्मेंट, what we have seen from that statement, they are also keen to resolve the issues. And the door is always open, because, आप देखिये, जैसिये औरनासल हमको, औरनासल का जीसे क्लेम थे, मेघाले का जीसे पहले क्लेम थे, मिजुराम का नहीं थे, तो मिजुराम का नहीं था, इसलिए हम मिजुराम को बोला कि आपका, आप क्या साहते हैं, असाम का तरफ से, अलरी देखिये अप्राइब। I think, definitely, if we shit together, we'd be able to resolve the issues, because one-to-one talk was held with मिजुराम स्थिपिनिस्टर, former स्थिपिनिस्टर, जैरम थांगा, A new government, हम देखते हैं कि new government definitely issues resolve करने के लिए जरूर कुशिस करेगा, हम असा करते हैं असा मिलें शुर्ण करें इते मोगानेक तक खादबरिक लुए नवपासायो साहता है भी होन्विल्टीव कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अंकल म Syd c कर दो कर दो कर दो कर दो Okay, okay. I'll find out more about him and ask him to give me his landline and mobile number. Okay? Yeah, internet is a great place, but only when we have our safety blinkers on. Huh? What's that? Cyber shield refers to certain strategies and behaviours that can protect us from threats on the internet. We should build a cyber shield by practicing safe and healthy online behaviour. Some of these strategies are, report profiles that post abuse, block unwanted social users, take help from trusted adults, report to school or college authorities, make it clear that bullying is unacceptable, be available for someone if they are hurt. This is also helpful. So, I followed your advice and did my checks. His name is Rivan, studies in school nearby and we have some common friends too. Oh, Rivan, I also know him. He plays football. But I must say, it was a good advice. Just the other day, my cousin met someone she has been chatting with online and on the very first meeting, he asked for money. When she refused, he behaved very badly. Yes, people can pretend to be nice online and then take advantage of people and situations. Welcome back. Kajiranga National Park, elephant safari services to December 24th, Sunday day, indefinitely halted. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. से कुई गिना जनाई से क्रिपराल आज चीफ मिनस तमानिक साथ December 23 दिन अगर ताला दे socio-cultural event पेतुक संभेश विजेट कुरिसे इतो इवेंट तो नेटाजी प्लेफ फॉर्म सेंटर प्रा ओगनाईस कुरिया से इतो इवेंट विजेट हुमोई सेम लोकल मानुकान लोगों इंटराक्ट कुरिगीना स्टाल्स खान दे फूड आइटम्स भी टेस्ट कुरिसे सेम आरो इवेंट लाँ नाम पेतुक संभेश 2.0 राख्या दे खुशी जनाई से नाम्ता बरो खासा भएचे पेतु पेतुक संभेश अम जाहे ना पेतुक संभेश एकन प्रोती नाता जी प्ले सेंटर रूग दोगे टू पॉइंट हो इता सम्निर गोच्छ थ्री पॉइंट हो अभेश चल्वे तो भालो सब्दोता सुन ले किन्ट आतके उटे जे पेतुक अम्रा तो एक जोन आरेक जोन के अमनीती बुली जेतुक पर पेटु बुली नाम्रा किन्तो इठाके उट्र वाभे अनेक्समाय ब्यभवार कोल्ले मानुस सेटा को कि तो ग्रहन कोड़े आसके इखने भुकार पोड़े आमीदे एकलाम सबार मुके हासी एबं एटा आनुम दिमापूर डिस्ट्रिक्ट ओर्टो रिक्षा द्राइवर्स उनिन ब्राप क्रिस्मस दिन दे चार्टा चर्चेस काने फ्री आटो राइड राकी से सुमी बैप्टिस चर्च दिमापूर आओ बैप्टिस आरोगो रैगमा बैप्टिस चर्च दिमापूर आरो लोथा बैप्टिस चर्च दिमापूर खान चर्च जा मनुखान काने इतु फ्री ओटो राइट तो फुजोर 8 अम रा 1 पेम तक थाकिबो, कुंदू चर्च जा मनुखान ओटो दे, स्पेसिफिक स्टिकर पेस कुरी ना थाकिबो कोईगी ना जनाई से डाडू ला स्पेसिल क्रिस्मस ओफर असे कोई ना हेड ओफिस प्रा जनाई जी से इतु भाल इनिशेटिफ लुआ दो नाशनल देफेस्टेमी क्मांडन वाइस अद्मारल अजे को चार्वा कोई से की कार राली दो धरादू ब्रा पुनिये तक और्गनाई से कुंदू NDA कारकवास ला असे अरो अपरेशन बदली गे सिगनिफाय कुरे तकान 75 years of existence of NDA कोमेमरेट कुरिया से अरो इतु कार राली दो NDA ला मुव्मेंट सिगनिफाय कुरे फ्रॉम जेस दबलू रा पुनिये तक तकान बा आउट्रीच एक्टिविटीस कंडग कुरी से कुंदू तकान नेशन गे NDA ला अवेर कुरूबले कोशिश कुरेया से especially youths खान गे अरो तकान गे arm forces join कुरूबले motivate कुरूबले जाने दो जाने दो जाने दो जाने दो जाने दो जाने एक्षgeon दो जाने खाने दो जाने खाने ध के त housedने आने मेशबबले गजाने चेसे जाने दो जाने दो करने लिए दिसे दो ने से हैं कि अब कहाने तो भिजूली ओर अब होग ना कि अब धूम The car rally which has been organized from Deradun to Pune, that is NDA Khadag Vastla, signifies Operation Badli. Basically, we are commemorating 75 years of existence of NDA. As you are aware, the concept of NDA was conceived before independence, and NDA started functioning from the Joint Services Wing at Clement Town Deradun. In about 70 years back, we launched Operation Badli under General Habibullah's command, where the NDA was shifted from JSW Clement Town to Khadag Vastla, Pune. So this car rally signifies the movement of NDA from JSW to Pune. And we have been having a series of activities commencing from 16th Jan 23. And all these activities and celebrations will culminate on 16th Jan 24, when NDA achieves its 75 years of existence. As part of these activities, we have conducted outreach activities, where we are trying to make the nation aware of NDA, and especially the youth, so that we are able to motivate them to join the armed forces. And this car rally is a part of, or one of those functions which have been organized. Welcome back. Welcome back. What the data suggests is that it is more transmissible, it is spreading more rapidly, and it is gradually becoming a dominant variant as far as COVID-19 is concerned, both in the U.S., in Europe, Singapore, and we are seeing more cases in India also. So it is causing more infection, possibly because it is more transmissible and taking over the older strains. But the data also suggests that it is not causing more severe infection, not causing more hospitalization, and most of the symptoms are predominantly of the upper airways, like fever, cough, cold, sore throat, running nose, and body aches. Sir, as of now, like COVID variant cases are also coming, flu, RSV cases are also running. How to stay healthy in this particular season? So this is the season when you will see viral infection, respiratory viral infections becoming more. Every year we see them, whether it is influenza, now COVID, and as you said, RSV and other viral infections. And that happens because of the temperature, because of crowding. It is a holiday season, people travel, so they will carry the virus with them. There is crowds, and many of the crowds are indoor because of the cold weather. And that leads to the spread of infection in a number of people. So I would say what we need to do is, first of all, COVID-appropriate behavior. Wash your hands regularly. If you have cough and cold, cough into your armpit or into a tissue, so that you don't spread the infection to others. Avoid going to crowded places, especially if you have fever, cough and cold, because you may be spreading the infection to others. And if you are in the high-risk group, that is, if you have comorbid conditions like diabetes, chronic respiratory diseases, chronic kidney disease, or heart failure, or you are in the older age group, then you should wear a mask if you go to a crowded place, or if you can, avoid going to an indoor crowded place because you can catch the infection. Within India, from November onwards, actually I think it is October last week, and then till now in the last eight weeks, we have just seen about 2022 cases. And there is no evidence that it is spreading very rapidly. Good bye.